जब बर्फ गिरती है तो पेड़ की सबसे ऊंचाई पर स्थित पत्ती को छूती है, लेकिन वहां रुकती नहीं है। उसके बाद बाकी पेड़ की पत्तियों को छूते हुए वो जमीन पर आकर के लद जाती है और छोटे-छोटे पौधे उस बर्फ के नीचे दब जाते हैं। कोरोना की स्थिति भी कुछ ऐसी है। बिहार में कोरोना पांव पसार रहा है और सबसे पहले वो बिहार की क्रीमी लेयर को छू रहा है। आज बिहार के टॉप थ्री में से दो लोगों को संक्रमित पाया गया है, यानी मुख्यमंत्री को छोड़ करके दोनों उप मुख्यमंत्री कोरोना संक्रमित हो गए हैं। जनता दल यूनाइटेड के अध्यक्ष ललन सिंह कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। हाल ही में विवादों में रहे बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी समेत उनके परिवार और स्टाफ के 18 लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इस संख्या में उनकी सुरक्षा में तैनात सुरक्षाकर्मी भी शामिल हैं। जनता दल यूनाइटेड के कार्यालय के अंदर भी गार्ड समेत पांच लोगों को कोरोना पॉजिटिव पाया गया है, जिसके बाद जदयू कार्यालय को सील भी कर दिया गया है। फिलहाल बिहार में कुल केसेस की संख्या दो हज़ार तीन सौ सत्तासी है और दो मौतें भी हो चुकी हैं अभी तक के आंकड़ों के मुताबिक। और आज आठ सौ तिरानवे नए केस पाए गए हैं जब आंकड़ा अपडेट हुआ था आखिरी बार। और बीते सात दिनों का औसत तीन सौ बीस केस प्रतिदिन है जो कोरोना पॉजिटिव का है, जिसका मतलब साफ है कि बिहार में कोरोना ने एंट्री ले ली है। और इन्हीं तमाम चीजों के मद्देनजर जो nitish kumar बीते दिनों से कह रहे थे कि समाज सुधार यात्रा चलेगी, आज उसे रद्द कर दिया गया है, जिससे समझा जा सकता है कि मामला अब गंभीर होता जा रहा है। सुरक्षा की दृष्टि से 21 जनवरी तक के लिए नाइट कर्फ्यू लगा दिया गया है, जिसमें दुकानें रात आठ बजे तक खुलेंगी। मॉल, पार्क, जिम समेत जिन जगहों पर भीड़ इकट्ठा हो सकती है उनको बंद कर दिया गया है। शादियों में 50 लोगों की अधिकतम संख्या की अनुमति है। आठवीं तक के स्कूल और कोचिंग को बंद कर दिया गया है। सभी धार्मिक स्थलों को बंद कर दिया गया है। सरकारी और प्राइवेट ऑफिसेज में 50% की क्षमता के साथ ऑपरेट करने का आदेश दिया गया है। जिन स्कूलों को खुले रहने की अनुमति है जो नवीं और उससे ऊपर के हैं, वहां भी 50% उपस्थिति का ही आदेश है। कोचिंग संस्थान भी इसी श्रेणी में आएंगे। मास्क को पूरी तरह से अनिवार्य कर दिया गया है। सोमवार को बिहार में NMCH Nalanda medical college and hospital में बहत्तर डॉक्टर और मेडिकल छात्रों समेत तीन सौ चौवालीस पॉजिटिव केस मिले, जिसके बाद ये साफ हो गया था कि अब हम पुराने ढर्रे पर लौटने वाले हैं। और आज ये जो नियमावली आई है, गाइडलाइन आई है, उसने ये साफ कर दिया कि एक बार फिर से बिहार समेत पूरा देश कोरोना की जद में है और एक बार फिर से हम छह महीने पुराने ढर्रे पर लौटने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं कि ये वेरिएंट यानी ओमिक्रॉन को लेकर के WHO का क्या कहना है। WHO के मुताबिक ये कोरोना के डेल्टा वेरिएंट से छह गुना ज्यादा ताकतवर है। ये पिछले सभी वेरिएंट से ज्यादा तेजी से फैलता है, यानी इसका म्यूटेशन तेज है। वैक्सीनेशन के बाद भी ओमिक्रॉन का संक्रमण हो सकता है। साथ ही इसमें नेचुरल इन्फेक्शन के होने वाले इम्यून रिस्पॉन्स को भी बेअसर करने की क्षमता है, जो अभी तक कहा जा रहा था कि अगर आपकी इम्यूनिटी मजबूत होगी तो आप संक्रमित नहीं होंगे। कोरो, ये कोरोना का ये जो नया वेरिएंट है ओमिक्रॉन, जो अभी प्रभावी रूप से फैल रहा है, वो आपके जो नेचुरल इम्यूनिटी है उसको भी बेअसर कर सकता है।
खबरों के मुताबिक ओमिक्रॉन पिछले वेरिएंट्स के मुकाबले तेजी से फैल रहा है, लेकिन फिलहाल ये डेल्टा वेरिएंट की तुलना में माइल्ड है, यानी थोड़ा कमजोर है। इसमें संक्रमित लोगों के अस्पताल पहुंचने और हालत बिगड़ने की आशंका पिछले वेरिएंट से कम है। बीबीसी की एक रिपोर्ट का अगर माने तो दक्षिण अफ्रीका में एक स्टडी में पता चला है कि ओमिक्रॉन के चलते आई कोरोना की जो तीसरी लहर की आहट देखी जा रही है, उसमें लोगों को अस्पताल में इलाज की आवश्यकता होने की संभावना पिछली लहर की तुलना में 70 से 80 फीसदी तक कम है। ओमिक्रॉन में डेल्टा वेरिएंट के मुकाबले अस्पतालों में इलाज की आवश्यकता वाले मरीजों की संख्या में लगभग दो तिहाई की कमी फिलहाल दर्ज की गई है। अगर टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट की माने तो एक्सपर्ट्स ने ओमिक्रॉन वेरिएंट के सामने वैक्सीन का प्रभाव कम होने की चेतावनी भी दी है। एक्सपर्ट्स का मानना है कि ओमिक्रॉन में जो म्यूटेशन हुआ है वो इसे वैक्सीन की इम्यूनिटी को मात देने में सक्षम बनाता है। अगर म्यूटेशन को समझे तो एक तरीके से है कि वो अपना रूप बदल सकता है। रूप बदलने का तात्पर्य यह है कि वो अपने आप को इवॉल्व करता रहता है तेजी के साथ में, इसलिए वैक्सीनेशन के बाद भी ओमिक्रॉन का संक्रमण हो सकता है, इसका खतरा बाकायदा बना हुआ है। लेकिन अभी तक की स्टडीज में यह भी पता लगा है कि वैक्सीन ने ओमिक्रॉन के संक्रमण को गंभीर होने से रोकने में कारगर भूमिका निभाई है। यानी कि अगर आप वैक्सीनेटेड हैं फुल्ली तो आप जो ओमिक्रॉन का ये वेरिएंट है जो कोरोना का, उससे आप आसानी से निपट सकते हैं, आप उतना ज्यादा खतरे में नहीं आएंगे। लेकिन ये बात भी है कि अगर वायरस जितना तेजी के साथ फैलेगा उसे फिर से म्यूटेट कर जाने के उतने खतरे बने रहेंगे। यानी कि अगर शरीर में आपके रहता है तो वो शरीर की प्रतिरोधी क्षमता के खिलाफ अपने आप के अंदर एक नई प्रतिरोधी क्षमता डेवलप करने लगेगा। ये जीव विज्ञान का सिद्धांत है। म्यूटेशन के बारे में अगर बताएं, और ये शब्द जो कि आने वाले दिनों में आपको कई बार सुनने को मिलेगा, जगह-जगह पर सुनने को मिलेगा, तो इसके बारे में थोड़ा सा समझना जरूरी है। काशी हिंदू विश्वविद्यालय के इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज के अंतर्गत मॉलिक्यूलर बायोलॉजी विभाग के विभागाध्यक्ष प्रोफेसर सुमित कुमार सिंह बताते हैं कि जो सोर्स कोरोना वायरस एक आरएनए वायरस है और आरएनए वायरस की प्रवृत्ति होती है कि वो म्यूटेट करते रहते हैं और ये कोई नई चीज नहीं है। कोरोना वायरस का म्यूटेशन होना किसी भी अन्य आरएनए वायरस के म्यूटेशन की ही तरह है और जो अन्य आरएनए वायरस होते हैं उसके म्यूटेशन से कोरोना वायरस के म्यूटेशन की गति कहीं भी कहीं कम है। मतलब कि जो नॉर्मल आरएनए वायरस होते हैं वो उनके अपेक्षा में जो ओमिक्रॉन का वायरस है उसका म्यूटेशन कम है। हालांकि अगर सामान्य स्तर पर देखा जाए कोरोना के पिछले वेरिएंट्स के मुकाबले तो इसका ज्यादा है। इसके अलावा कहा गया है कि कोरोना वायरस का म्यूटेशन खुद कोरोना के लिए खतरनाक है, यानी कि अगर ये म्यूटेट होता रहेगा तो हो सकता है कि वो आपकी बॉडी के जो एंटीबॉडी है जो उसके प्रति बनी हुई है वो इसको हरा दे और कोरोना का वहां पर रोकथाम हो जाए। इस तरीके से भी हो सकता है। और कई जगहों पर यह भी दावा किया जा रहा है, ये तमाम दावे हैं और इसकी अभी प्रमाणिक पुष्टि नहीं हुई है, ये चीज हम बता देते हैं। बाकी इन तमाम गुणागणितों से परे हमें सिर्फ इतनी सी चीज समझनी है, जो विज्ञान कर रहा है वो कर रहा है, हमें अपने स्तर पर यह चीज समझना है कि अपने आप को बचाना है, अपने परिवार को बचाना है, अपने आसपास के लोगों को बचाना है और इस तरीके से हम अपने समाज को बचा सकेंगे एक भीषण तबाही के गर्त में जाने से। इसके लिए सभी सेफ्टी मेजर्स जैसे मास्क है, सोशल डिस्टेंसिंग है, सैनिटाइजेशन है, इन तमाम चीजों को लेकर के जितना हम आज से छह महीने पहले, एक साल पहले जागरूक थे, बीच में थोड़ा सा जरूर ढील मिली थी, बीच में जरूर थोड़ा सा लोग लापरवाह हुए थे और उसकी छूट भी मिली थी क्योंकि कोरोना वायरस का एक तरीके से ढलान देखा जा रहा था। लेकिन अब जब एक बार फिर से ये तेजी से पांव पसार रहा है तो जरूरी है कि इस पर ध्यान दिया जाए। बाकी हमें ये चीज समझनी आवश्यक है और ये चीज जरूरी है कि ओमिक्रॉन एक कॉमन कोल्ड नहीं है, इससे स्वास्थ्य व्यवस्था चरमरा सकती है, आपका परिवार चरमरा सकता है। ऐसा सिस्टम बनाना बेहद जरूरी है जिससे बड़ी संख्या में टेस्ट हो सके, ये सरकारों के लिए है, लोगों को सलाह दी जा रही दी जा सके और बड़ी संख्या में मरीजों की निगरानी की जा सके। भले ही ओमिक्रॉन उतना खतरनाक नहीं है, लेकिन इसकी निगरानी करना बेहद आवश्यक है क्योंकि कोविड के केसों में इससे उछाल आ सकता है और ये बहुत बड़ा खतरा बन सकता है। आपकी क्या राय है इसको लेकर के आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और साथ ही साथ जो जरूरी सेफ्टी मेजर्स हैं उनका पालन करें। आज की बड़ी खबर में इतना ही। अब बढ़ चलते हैं इन शॉर्ट्स की तरफ। सबसे पहली खबर पंजाब से। पंजाब के फिरोजपुर में होने वाली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली को रद्द कर दिया गया है। गृह मंत्रालय ने बयान जारी करके बताया है कि पीएम का काफिला एक फ्लाईओवर पर करीब 15 मिनट तक फंसा रहा, जबकि राज्य सरकार और वहां की पुलिस को उनके दौरे की सूचना पहले से ही थी। इस बीच भाजपा ने राज्य की कांग्रेस सरकार को घेरना शुरू कर दिया है। भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा ने ट्वीट करके सीधे तौर पर सीएम चन्नी पर लापरवाही के आरोप लगाए हैं। नड्डा ने राज्य की पुलिस पर आरोप लगाते हुए कहा है कि पंजाब पुलिस को पहले ही निर्देश दिया गया था कि वो रैली में जाने वालों को रोके। बड़ी संख्या में बसों को रोक दिया गया क्योंकि पुलिस ने प्रदर्शनकारियों के साथ मिली भगत के चलते रैली में जाने वालों पर सख्ती बरती है, बजाय इसके कि वो पीएम की सुरक्षा का ध्यान रखते। इसको लेकर के राजनीति भी तेज हो गई है। देखने वाली बात हुई क्या कुछ इसको लेकर के अपडेट होता है। इसके अलावा एक खबर सुप्रीम कोर्ट की। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ और ए एस बोपन्ना की बेंच आज नीट पोस्ट ग्रेजुएट पाठ्यक्रमों में प्रवेश से संबंधित मामले की सुनवाई कर रही है। मामला राज्य सरकार के चिकित्सा संस्थानों में अखिल भारतीय कोटा सीटों में केंद्र सरकार द्वारा शुरू किए गए अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी के लिए 27% आरक्षण और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग ईडब्ल्यूएस के लिए 10% आरक्षण को चुनौती देने वाली याचिकाओं से संबंधित है। बीते दिनों इसी वजह से जूनियर डॉक्टर्स ने भी विरोध प्रदर्शन किया था। इस दौरान सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा कि काउंसलिंग अटकी हुई है और हम ग्रेजुएशन से लेकर के पोस्ट ग्रेजुएशन तक के बच्चों को लेकर के कुछ किसी अंतिम निर्णय पर नहीं पहुंच पा रहे हैं। हमें डॉक्टर्स की जरूरत है और उनकी चिंताएं वाजिब हैं। एक समाज के रूप में अब हम लंबी बहस में नहीं जा सकते हैं। कोरोना का खतरा भी हमारे सिर पर है। ऐसे में जूनियर जूनियर डॉक्टर्स का होना मेडिकल व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने के लिए बेहद आवश्यक है। इसके अलावा एक और खबर, बीते दिनों जो हेलीकॉप्टर हादसा हुआ था उसमें उसको लेकर के वायुसेना ने रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को आज रिपोर्ट दे दी है। रिपोर्ट में हादसे को लेकर के कई महत्वपूर्ण तथ्य और सिफारिशें हैं। इसका विस्तृत प्रेजेंटेशन भी रक्षा मंत्री को दिया गया है। इसमें हादसे के कारणों पर भी विस्तार से जानकारी दी गई है। आठ दिसंबर को हुए हादसे में देश के पहले सीडीएस जनरल बिपिन रावत समेत तेरह सैन्य अधिकारियों और उनके परिजनों की मौत हो गई थी। तमिलनाडु के कुन्नूर के समीप हुए इस हादसे की जांच तीनों सेना की एक संयुक्त समिति ने की है, जिसकी रिपोर्ट अब सुरक्षा रक्षा मंत्री को सौंप दी गई है। इसके अलावा एक खबर मध्य प्रदेश से, जहां पर शिवपुरी में जिला अस्पताल में प्लांट से वार्ड तक ऑक्सीजन पहुंचाने वाली पाइपलाइन ही चोरी हो गई है। हैरानी की बात यह है कि जब प्लांट से वार्ड तक ऑक्सीजन नहीं पहुंची तब जाकर के इस बात का खुलासा हुआ। उसके पहले मेडिकल की टीम को, वहां की जो टीम है उसको कोई अंदाजा ही नहीं था। सीसीटीवी कैमरे में चोर की तस्वीर भी कैद हुई है। वो दूसरी बार भी पाइप चुराने अस्पताल पहुंच गया था। दरअसल शिवपुरी जिला अस्पताल में चोर ने प्लांट से ऑक्सीजन सप्लाई करने वाली पाइपलाइन चुरा ली। चोरी का खुलासा तब हुआ जब अस्पताल के स्टाफ ने टेस्टिंग के लिए ऑक्सीजन प्लांट शुरू किया और वार्ड तक पहुंचने के बजाय ऑक्सीजन हवा में फैलने लगी। तब ये जाकर के मामला सबके प्रकाश में आया। आज के इन शॉर्ट्स में इतना ही। अब बढ़ चलते हैं आज के कानून की तरफ। सुप्रीम कोर्ट ने देश में बिजली के झटके से हाथियों की मौत की समस्या से संबंध रखने वाली एक या जनहित याचिका पर नोटिस जारी किया है। तत्काल प्रभाव से हस्तक्षेप करने की मांग करने वाली याचिका पर नोटिस जारी किया है। उच्चतम न्यायालय ने केंद्र और राज्यों को छह सप्ताह के भीतर जवाब दाखिल करने का आदेश दिया है। याचिका में एमओईएफ एंड सीसी की गाइडलाइन को सही तरीके से लागू करने की मांग की गई है, जो कि जानवरों और खास करके हाथियों के बचाव के लिए इस्तेमाल होती है, उनके लिए बनाई गई है। भारत के chief justice N V Ramana, justice Suryakant और जस्टिस हिमा कोहली की खंडपीठ ने यह निर्देश जारी किया है। न्यायालय के समक्ष याचिकाकर्ताओं का प्रतिनिधित्व अधिवक्ता कार्तिक शुक्ल के माध्यम से किया गया। याचिकाकर्ताओं ने प्रस्तुत किया कि वे उस गंभीर वास्तविकता को प्रकाश में लाना चाहते हैं जिसका भारत में जंगली हाथियों की अप्राकृतिक मौतों की संख्या में खतरनाक वृद्धि के कारण के तौर पर जाना जा रहा है। मुख्य रूप से बिजली के झटके के कारण है इसके। याचिका में कहा गया है कि समस्या के भयावह पैमाने को पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा स्थापित विशेषज्ञ निकायों द्वारा मान्यता दी गई है, जैसा कि हाथी टास्क फोर्स की 2010 की रिपोर्ट गजाह में कहा गया था। इसने भारत में हाथियों की मौत के सबसे आम कारणों में से एक रूप में जानबूझकर और आकस्मिक बिजली के झटके की घटनाओं में हाथियों की संख्या की मौत की पहचान दर्ज की थी। इसके अलावा याचिकाकर्ताओं के अनुसार यह निष्कर्ष एमओईएफ और सीसी द्वारा संसद के समक्ष पेश किए गए डेटा द्वारा समर्थित है। यह दर्शाता है कि 2014 और 2018-19 के बीच में मनुष्यों के साथ संघर्ष से संबंधित 510 में से 333 हाथियों की मौत बिजली के झटके के कारण हुई थी, यानी लगभग हाथियों की सभी अप्राकृतिक मौतों में से दो तिहाई बिजली के झटकों के कारण होती है। आपको बताएं, वर्ष 2016-17 में छप्पन बिजली की मौत से लेकर के 2018-19 में इक्यासी मौतें हुई है। हाल ही में एमओईएफ ने एक आरटीआई आवेदन के जवाब में कहा था कि 2009 से 2020 तक कुल 741 हाथियों की मौत बिजली के झटकों के कारण हुई है, जिसमें एक बड़ी संख्या का जो हाथियों का इस्तेमाल किया जाता है मृतक, उनका तस्करी के लिए तस्कर करते हैं। इसको लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने राज्यों और केंद्र सरकार को जो गाइडलाइन जारी की गई थी वर्षों पहले, उसको दोबारा से सख्ती से लागू करने का आदेश दिया है। आज के कानून के हिस्से में इतना ही। अब बढ़ चलते हैं कार्यक्रम के आखिरी हिस्से की तरफ, जो है नसीहत। किसी ने कहा है राजनीति घुड़दौड़ के समान होती है, इसमें पेशेवर घुड़सवार को यह ज्ञान होना चाहिए कि कम से कम संभवतः चोट खा करके घोड़े की पीठ से किस प्रकार गिरा जाए। मतलब आप समझिए और कमेंट में हमको बताइए। हम चलते हैं। आज का Janta Junction Show इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, कल फिर मुलाकात होगी। कार्यक्रम पसंद आता हो तो शेयर कीजिए। रोज रात नौ बजे हम देश और दुनिया और बिहार की तमाम खबरों के साथ आपके समक्ष उपस्थित होते हैं। मेरा नाम अनुराग मिश्रा है, आप Janta Junction देख रहे हैं। कैमरे पर मेरे साथ ओम प्रकाश हैं। शुक्रिया।